जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि जी यान हैन फैंग से लड़ रहा था और अब हैन फैंग अपनी फुल पावर को यूज़ करने पर मजबूर हो जाता है। वहीं सियाओली कई सारे सैनिकों को अकेला संभाल रहा है और उन्हें हरा रहा है। वहीं सियान ने लोटस फायर बना लिया है और उसने ये बिना अपने टीचर की पावर का यूज़ किए पहली बार बनाई है। इसलिए वो सोचता है कि पिछले दो साल जब मैं उस बीस्ट के अंदर रहा तो वो समय मेरा खराब नहीं गया। वो अपने इस लोटस को हैन फैंग की तरफ़ छोड़ देता है। हैन फैंग भी अपनी पावर को समझकर अपना पावरफुल अटैक जिसका नाम सी हार्ट फैंटम बीस्ट है, उसको छोड़ता है। ये अटैक एक बीस्ट टाइगर के अवतार ले लेता है और अब दोनों के अटैक एक दूसरे से टकराने वाले हैं। इनके टकराव से यहाँ बहुत बड़ा विस्फोट होता है और आसमान में एनर्जी ही एनर्जी हमें देखने को मिलती है। कोई कुछ समझ नहीं पाता कि विस्फोट में क्या हुआ, कौन जीता और कौन हारा। जियाओली उस विस्फोट को देखता है और समझ जाता है कि ये विस्फोट हम पर भी असर डालेगा, इसलिए वो तुरंत अपने लोगों को और पैन मैन के लोगों को छुपने को कहता है और तभी उस विस्फोट से जो एनर्जी निकलती है वो नीचे सभी को जलाने लगती है, जिससे कई सारे ब्लैक अलायंस के सैनिक मारे जाते हैं। एल्डर सू जियान की ताकत को देखकर हैरान है और कहता है कि ये लड़का हैन फैंग तक को रोकने के काबिल हो पाया, इसमें आखिर ऐसा क्या है? असल में जियान की अपनी एक हिस्ट्री है जो हमें एनिमी में नहीं दिखाई गई है और इसका सबसे बड़ा प्लॉट ट्विस्ट वही है। जियान की जो फैमिली है और जो जियान खुद है उसके पीछे बहुत पुरानी एंशिएंट हिस्ट्री जुड़ी है जो नॉवल में बताई गई है। अगर आप चाहते हैं कि मैं वो आपके लिए लाऊं तो आप कमेंट करके जरूर बताएँ। वही सिल्वर एंड व्हाइट जियान को जीतता देखकर डर रहे हैं क्योंकि वो दोनों भी कुछ समय में एल्डर सू से हार ही जाएँगे। नीचे लड़ रहे पैन मैन के लोग प्रे करने लगते हैं कि विस्फोट में जियान को कुछ ना हुआ हो, अगर उसको कुछ हो गया तो जियाओली फ़र्स्ट ब्रदर को कैसे अपना मुँह दिखाएगा। लेकिन तभी वहाँ विस्फोट की स्मोक हटती है और हैन फैंग घायल होता हुआ नीचे गिरते हुए दिखाया जाता है और जियान उसके ऊपर से आकर उसको ज़ोर से पंच मारता है। ये देखकर सब काफी खुश हो जाते हैं। जियान के मन में इसके लिए काफी ज्यादा गुस्सा है क्योंकि ये वही है जिसने उसके मास्टर को मारा और उन्हें अपनी स्पिरिट फॉर्म में ट्रांसफॉर्म होने पर मजबूर किया। जियान इसे अब जान से खत्म करना चाहता है, इसलिए अब वो अपनी तलवार के साथ उसको जान से खत्म करने के लिए मारने आगे बढ़ता है। लेकिन तभी वहाँ सोल टेम्पल का एक मिस्टीरियस मैन आ जाता है जो जियान के अटैक को रोक देता है। ये देखकर सब हैरान हो जाते हैं और मिस्टीरियस मैन कहता है कि तो ये सच ही है कि तुम्हारे अंदर मेडिसिन डस्ट की सोल रहती है। असल में सोल टेम्पल याओ लाओ के बारे में जानता है और अब हान फैंग ने बता दी है कि याओ लाओ जियान के अंदर सोल फॉर्म में रहता है, इसलिए सोल टेम्पल का एक बंदा इसी को चेक करने आया है। उसका अटैक जियान को भी लगने ही वाला होता है, लेकिन तभी वहाँ Queen medusa आकर उसके अटैक को रोक देती है और उसके चेन ब्लेड वेपन को पकड़ लेती है। वो कहती है कि इसकी लाइफ मेरी है और इसकी लाइफ पर सिर्फ़ मेरा अधिकार है, इसलिए कोई और इसे नहीं ले सकता है। जियान Queen medusa के बहुत पास खड़ा है, इसलिए पहले Queen medusa उसको ही धक्का मारकर दूर करती है। जियान इरिटेट हो जाता है और सोचने लगता है कि आखिर ये औरत मुझसे चाहती ही क्या है।
ये मुझे सेव भी कर रही है और साथ ही साथ इतना बुरा मुझे ट्रीट भी कर रही है। और ये आदमी यहाँ तक आ गया। अगर ये आदमी यहाँ ना आता तो मैं हैन फैंग को मार चुका होता। हैन फैंग अधमरी हालत में है और वो अपनी ज़िंदगी के लिए आखिरी पल गिन रहा है। Queen medusa जब अपने नीचे हैन फैंग को अधमरी हालत में देखती है तो उसे बहुत घिन आती है। इसलिए पहले वो हैन फैंग को किक मारकर दूर फेंक देती है और इससे हैन फैंग की वही दर्दनाक मौत हो जाती है। ये देखकर जियान खुश हो जाता है और कहता है कि कितनी अच्छी किक थी। Queen medusa गुस्से में जियान को देखती है, जिससे जियान फिर से चुप हो जाता है। सभी लोग समझ जाते हैं कि Queen medusa कितनी ज़्यादा ताकतवर है। मिस्टीरियस मैन हैन फैंग की किस्मत पर इविल वे में तरस खाने लगता है कि बेचारा औरत के हाथों मरा। अब लोग कितना मज़ाक उड़ाएँगे कि इतना बड़ा मेडिसिन किंग एक औरत के पैरों से ठोकर खाकर चल बसा। मिस्टीरियस मैन अपना वेपन वापस लेने की कोशिश करता है, लेकिन Queen medusa ने गुस्से से उस वेपन को पकड़ रखा है और वो अपना पूरा दम लगा देता है, लेकिन Queen medusa से अपने वेपन को नहीं ले पाता, जिससे वो वेपन वहीं डिस्ट्रॉय हो जाता है। वो समझ जाता है कि इस औरत से लड़ना उसके भले में नहीं है। वो कहता है कि सालों बाद किसी ने सोल टेंपल से ये गुस्ताखी करने की हिम्मत दिखाई है, लेकिन लगता है कि आज मेरा बैड लक है जो तुम यहाँ आ गए। लेकिन वैसे भी मेरा मकसद आज इस लड़के को मारना नहीं है, मुझे बस कंफर्म करना था कि याओ लाओ इसके अंदर है या नहीं। अब इस लड़के के लिए मेरे सोल टेंपल के बाकी ताकतवर लोग आएँगे जो इसे संभाल लेंगे। वो ये कहकर वहाँ से चला जाता है। अब जियान हैन फैंग की बॉडी के पास जाता है, लेकिन उसे इसकी फ्लेम नहीं मिलती। वो मिस्टीरियस मैन इसकी फ्लेम ले गया है। गोल्ड एंड सिल्वर यहाँ से भाग जाते हैं और सभी ओपोनेंट सैनिक अब एल्डर सू के सामने सरेंडर कर देते हैं। वहीं जियान को हान फैंग से एक हाई लेवल रिंग मिलती है जो बहुत ज़्यादा कीमती है, इसलिए जियान उसे ले लेता है। वहीं अब उसके पास Queen medusa गुस्से में आती है। जियान उसको देखकर डरते हुए कहता है कि तुम्हारा धन्यवाद जो तुमने मेरी फिर से जान बचाई। Queen medusa कहती है कि एक ना एक दिन मैं अपने हाथों से वैसे भी तुम्हें मार ही दूँगी। वो गुस्से में जियान की तरफ़ बढ़ने लगती है, लेकिन तभी एल्डर सु वहाँ आते हैं और Queen medusa से पोलाइटली कहते हैं कि मैं नहीं जानता कि तुम कौन हो, क्या तुम मुझे अपना नाम बता सकती हो? जियान एल्डर सू को कहता है कि आप चिंता मत करो, मेरे और इसके बीच बस एक मिसअंडरस्टैंडिंग सी हो गई है, जिस पर Queen medusa जियान को शट अप बोलकर चुप कर देती है और कहती है कि तुम इसे मिसअंडरस्टैंडिंग का नाम कैसे दे सकते हो? तुमने जो मेरे संग किया उसकी तुम्हें कोई माफ़ी नहीं मिल सकती है और इसकी सजा सिर्फ़ मौत ही है। ये आखिर टाइम है और अब अगली बार मैं तुम्हें नहीं बचाऊँगी और जल्दी तुम्हारी जान भी ले लूँगी। Queen medusa अब वहाँ से चली जाती है। गाइस, असल में जब जियान पहले दो साल जब बीस्ट के अंदर था तो कुछ समय के लिए Queen medusa कमज़ोर हो गई थी और जियान इविल फायर की वजह से अपने सेंसेस खो चुका था, यानी वो नशे की सी हालत में हो गया था। आप लोगों की काफ़ी डिमांड थी कि मैं इस पार्ट को एक्सप्लेन करूँ, लेकिन ये पार्ट हमें एनिमी में नहीं दिखाया है, लेकिन नॉवल में इसका डिटेल में एक्सप्लेनेशन हमें देखने को मिलता है। आप लोगों की डिमांड पर हम इसकी डिटेल एक्सप्लेनेशन अपनी वेबसाइट www.miskeyenemy.com है, उस पर जाकर देख सकते हैं। हमने वहाँ डिटेल में एक्सप्लेन किया है और उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
अब एल्डर सोच में पड़ जाते हैं कि आखिर भला जियान ने इतनी पावरफुल लड़की के साथ क्या कर दिया होगा। जियान एम्बेरस हो जाता है क्योंकि वो अपने टीचर को तो वो सब नहीं बता सकता, इसलिए वो बात घुमाकर कहता है कि हैन फैंग की बॉडी से मुझे ये पावरफुल रिंग मिली। एल्डर जू समझ जाते हैं कि ये एक रेयर ट्रेजर है और क्योंकि ये तुमने जीता है इसलिए ये तुम ही रखो। जियान उसे अपने पास रख लेता है। एल्डर जू उसे अब फोन करते हैं, सोल टेम्पल की नजर अब तुम पर है और तुम्हें सावधान रहना होगा। वो ऑर्गेनाइजेशन कोई आम ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। जिस पर जियान कहता है कि आप चिंता मत करो, मैं अपनी स्ट्रेंथ जल्दी से बढ़ाऊंगा और वो मेरे पास भले ही ना आए लेकिन मैं उसके पास जाकर उन्हें जरूर खत्म कर दूंगा। एल्डर जू उसे यही समझाते हुए चले जाते हैं कि तुम्हें और ज्यादा सावधान होने की जरूरत है। अब एल्डर सू ऑफिशियली ब्लैक ली अलायंस को खत्म कर देते हैं। जियान सोचता है कि अब उसके पास फाइनली ये कैपेबिलिटी है कि वो खुद को और अपने टीचर को बचा सकता है। वो अब अपने कमरे में जाकर वापस मेडिटेट करने लगता है और अब मेडिटेट करते हुए फाइनली उसकी बॉडी का सारा पॉइजन जो उसे दो साल बीस के अंदर रहने की वजह से मिला था वो निकल जाता है। उसे अब न्यू फायर मिली थी। वो उसको देखने लगता है और इसके फ्यूजन का कुछ नाम रखने की सोचता है। वो इसका मैनिपुलेशन अब जल्द से जल्द सीखना चाहता है। वो इसका नाम लियू ली लिया जिन हाओ रख देता है। अब वो डिफरेंट फायर को फ्यूज करना, उन्हें मैनिपुलेट करना, ये सब देखने लगता है। वो अब उस स्क्रोल को खोलता है जो उसको जी जूनियर ने दिया था। जी जूनियर ने उसको इस स्क्रोल को सिर्फ तभी खोलने को कहा था जब वो फाइटिंग किंग लेवल पर पहुंच जाए। वो इस स्क्रोल को खोलता है और वो इस स्क्रोल के अंदर पहुंच जाता है। वहाँ उसे आवाज सुनाई देती है जो उसे कहती है कि ये एम्परर सील जू है जिसको एंशिएंट फाइटिंग एम्परर ने बनाया था। इसके अंदर फाइव टाइप्स की टेक्निक है, काई शिन ये, overseas seal, Yan Tianyan, ancient emperor seal, India and India. अगर तुम इन सब सील्स को प्रैक्टिस करना चाहते हो तो तुम्हारा फाइटिंग काइंड पर होना जरूरी है, वरना तुम भी बड़े डिजास्टर में आ जाओगे। इस स्क्रोल के अंदर ही उसे अब जी जूनियर भी दिखती है जो एक बेसिकली मैसेज देने के लिए यहाँ उसे दिख रही है। जी जूनियर कहती है कि तुमने इस स्क्रोल को खोल दिया है, यानी तुम फाइटिंग किंग लेवल पर हो। जियान उसे गले लगा लेता है और जी जूनियर कहती है कि ये दिन यंजू हमारी फैमिली की एंशिएंट टेक्निक है। वो उसे अब और भी इन सील्स के बारे में बताती है जो हम आगे आने वाले एपिसोड्स में जानेंगे। और अंत में वो उसे कहती है कि तुम इन टेक्निक्स का इस्तेमाल बहुत सोच समझ कर ही करना, क्योंकि ये सिर्फ हमारी फैमिलीज की है और अगर किसी को पता चला कि ये तुम्हारे पास है तो तुम अनवांटेड अटेंशन गेन कर लोगे जो तुम्हें मुसीबत में ला सकती है। जियान समझ जाता है और जी जूनियर की मेमोरी वहाँ से चली जाती है। अब जियान उसके जाने से उदास होकर फिर से मेडिटेट करने बैठ जाता है और फिर यही ये पार्ट खत्म हो जाता है। अब Queen medusa और जियान के बारे में और जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई वेबसाइट पर जरूर जाएं।